Dear students, welcome back. HCU Hyderabad Central University PhD, इसका ये दूसरा एक कह सकते हैं सीरीज, मिनी सीरीज, जिसमें दो वीडियो मैं कोशिश कर रहा हूँ। 2021 का हम लोगों ने एक दिन पहले किया था, आज 2022 की है। मुझे बताया गया है कि इसकी एग्ज़ाम कल ही है, तो सो होपफुली जो भी मेरे स्टूडेंट इस एग्ज़ाम को 24 को ले रहे हैं उनको डेफिनेटली इससे फ़ायदा होगा, क्योंकि पैटर्न एकदम बिल्कुल सेम है 21-22 में। होपफुली इस साल भी वैसा ही रहेगा, लेकिन हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि ये कलेक्शन है बेहद ब्यूटीफुल नपे तले क्वेश्चन का, मैंने जैसा कहा है, जिसको देख के आपको लगता है कि क्वेश्चन कैसे सेट करना चाहिए, ये सबक भी ये पेपर देता है। So let us begin. इससे पहले कि क्वेश्चन आंसर का दौर करें शुरू, ये दो बुक जरूर मैं रिकमेंड करूंगा। एक तो UGC net exam guide है जो PDF version में इंस्टामोजो पे है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा। और दूसरी जो है बेस्ट जो कलेक्शन हो सकते हैं 1000 MCQ के UGC net और सेट, इन सब एग्जाम के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर या इवन PhD exam के लिए, वो यहाँ आपको मिल सकते हैं अमेजन पे। आइए पार्ट ए रिसर्च एप्टीट्यूड के क्वेश्चन देखते हैं। मैंने इसमें कंप्रिहेंशन के क्वेश्चन छोड़ दिए हैं जो करीब 12 हैं या 13 हैं, बाकी क्वेश्चन इसमें हैं। Which of the following statement or statements is acceptable, मतलब करेक्ट, ये कहा जा रहा है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। In deduction we infer particular from general, ये स्टेटमेंट सही है। इसका मतलब क्या होता है, देखिए deduction, deductive method, inductive method या डिडक्टिव आर्गुमेंट, इंडक्टिव आर्गुमेंट, इस तरह का आप सोच सकते हैं। जो डिडक्टिव मेथोडोलॉजी रिसर्च की होती है उसमें हम उसको टॉप डाउन मेथड कहते हैं। पहले जो है हम एब्स्ट्रैक्ट लॉजिक या रीजनिंग से जो है कुछ एक जनरल थॉट जो है वो लेते हैं, समाज कैसा होना चाहिए, स्टेट कैसा होना चाहिए, पॉलिटी कैसी होनी चाहिए, या इलेक्शन का बेस्ट मेथड क्या है। और फिर उसके बाद हम डाउन आते हैं और इंपेरिकली देखते हैं, अपने आइडिया को टेस्ट करते हैं कि ज़मीन पे जो चीज़ें दिख रही हैं क्या उससे हमारा वो जो रीज़न पे बेस जो जनरल आइडिया है या कॉन्सेप्ट है वो कंसिस्टेंट है या नहीं, और फिर उसको टेस्ट करते हैं लॉजिकली और फिर हम उसको एक तरीके से हाइपोथेसाइज करते हैं। ये जो मेथड है इसको डिडक्शन का मेथड कहते हैं। इसलिए इसमें हम इन्फर करते हैं पर्टिकुलर, ऑफ कोर्स जो हर हाइपोथेसिस एक पर्टिकुलर फैक्ट पे एक स्टेटमेंट या प्रोपोजिशन होता है फ्रॉम जनरल, और इसका जस्ट उल्टा होता है इंडक्शन, जिसमें कि हम पर्टिकुलर से चलते हैं, बॉटम अप अप्रोच है। पहले हम इंपेरिकली देखते हैं कि क्या हो रहा है, जो भी चीज़ पे हम थीसिस करना चाहते हैं उसको क्लासीफाई पहले ऑब्जर्व करते हैं, फिर फैक्ट को जुटा के उसको क्लासीफाई करते हैं, कैटेगराइज करते हैं, क्लासीफाई करते हैं, पैटर्न ढूंढते हैं और उसके बेसिस पे हम हाइपोथेसिस बनाते हैं और फिर उसको लेबोरेटरी मेथड जैसा जो है उसको फिर से हम टेस्ट करते हैं। This is bottom up approach, inductive मतलब जनरल फ्रॉम पर्टिकुलर, ये इंडक्शन हो जाएगा।
तो ये स्टेटमेंट सही है, स्टेटमेंट गलत है। In deductive arguments conclusion is said to follow from its premises with necessity. मतलब डिडक्टिव आर्गुमेंट किसको कहते हैं? यदि दो जनरल स्टेटमेंट है कि जैसे मान लीजिए कि जहां जहां आग है, मतलब जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है, यदि मान लीजिए ऐसा स्टेटमेंट है, उस पहाड़ी पे दूसरा स्टेटमेंट है कि, या कह लीजिए प्रेमिसेस है, दूसरा प्रेमिसेस या स्टेटमेंट है कि उस पहाड़ी पे धुआं है, तो इन दोनों से ये निकलेगा कि उस पहाड़ी पे आग है। तो ये जो है एकदम डेफिनेटली निकलेगा। यदि ये दो प्रेमिसेस सही हैं तो आपको कोई उपाय नहीं है कि आप ये कह पाएं कि वो जो कंक्लूजन हमने ड्रॉ किया कि उस पहाड़ पे आग है ये गलत हो। इसलिए डिडक्टिव आर्गुमेंट में जो कंक्लूजन है it's said to follow from the premises with necessity, not contingently, conditionally नहीं। तो ये स्टेटमेंट सही है, तो ए और सी इसमें सही है। ये कितना ज़्यादा आपको नॉलेज देता है इंडक्टिव मेथड का, डिडक्टिव मेथड का, इंडक्टिव आर्गुमेंट का, डिडक्टिव आर्गुमेंट का। तो बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। Which of the following is involved in archival research? ये जो है लैंग्वेज क्वेश्चन है। आर्काइव का यदि आप मीनिंग भी जानते हैं ना तो आपको पता लगेगा कि ये क्या आर्काइव का मतलब होता है। हिस्टोरिकल जो रिकॉर्ड होता है, मुगल काल का कोई दस्तावेज, उसके थ्रू जो आप स्टडी करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं उसको। नेशनल आर्काइव दिल्ली में आप जाकर के बहुत सारे डॉक्यूमेंट वहाँ देख भी सकते हैं। So studying historical document and records, ये बस इसका डेफिनेशन ही है आर्काइवल रिसर्च का, आर्काइव का। तो इससे ये आसानी से ये सब लड्डू क्वेश्चन कह सकते हैं आप। यहाँ पे जो है अगेन आर्गुमेंट आपको दी गई, इस टाइप का ही आर्गुमेंट जो है वो डिडक्टिव आर्गुमेंट होती है। वो आप देखिए मैंने यहाँ वेन डायग्राम पहले से बना दिया कि जल्दी हो जाए। जैसे यहाँ पहला इसका वेन डायग्राम यहाँ पे, इसको वेन डायग्राम से आपको बनाना है। All opponents of high corporate taxes are members of chamber of commerce. तो मैंने एक बनाया all opponents of high corporate taxes, मतलब हाई कॉर्पोरेट टैक्स लगा है, जो बिजनेसमैन पे टैक्स लगता है बिजनेस पे, उसको लोग जो अपोज कर रहे हैं सभी लोग जो है चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मेंबर हैं। तो इसको कैसे दिखाएंगे? ये छोटा सा गोला जो है अपोनेंट ऑफ टैक्स है और ये बड़ा गोला जो है चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, तो ये सभी उसके मेंबर हैं, तो ये तो ठीक है। एक और बड़ा गोला बनाइए, क्योंकि all members of chamber of commerce are business executive, एक बहुत बड़ा गोला बनाइए, ये बिजनेस एग्जीक्यूटिव है, तो सभी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मेंबर इसके मेंबर है। तो इस तरह से बन रहा है गोला। अब इससे क्या क्या निकलता है, यहाँ देखिए, therefore all business executive oppose high corporate taxes. ऐसा कुछ कह सकते हैं आप क्या? ये बड़ा गोला के अंदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, उसके अंदर में अपोनेंट है, लेकिन ये थोड़ी है कि सभी जो, जैसे मान लीजिए यहाँ कोई फॉल कर रहा है, यहाँ फॉल कर रहा है, वो अपोनेंट तो है नहीं, इसलिए ये स्टेटमेंट बिल्कुल फॉल्स है। अब यहाँ सेकंड देखिए, all liberals are proponent of national health insurance. तो यहाँ लिबरल बना दीजिए, यहाँ एक बड़ा गोला दीजिए जो कि प्रोपोनेंट ऑफ हेल्थ इंश्योरेंस होगा, तो ये तो ठीक है, सभी लिबरल जो है प्रोपोनेंट हेल्थ इंश्योरेंस के, ऐसा मैंने दिखा दिया। अब यहाँ some members of the administration are proponent of national health insurance, इसको दिखाने के लिए एक और दूसरा गोला लेंगे और उसको यहाँ थोड़ा सा काटेंगे, ये दोनों कॉमन है, मतलब सम मेंबर, कुछ एडमिनिस्ट्रेशन के मेंबर जो हैं वो प्रपोनेंट ऑफ हेल्थ इंश्योरेंस है। अब इन दोनों को देखें तो क्या ये स्टेटमेंट आता है कि therefore some members of the administration are liberal. अब देखिए सम मेंबर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जो हैं वो लिबरल के हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। यदि ये गोला इतना बड़ा ऐसे हो तो कुछ मेंबर होंगे, नहीं भी हो सकते हैं, तो ये कोई जरूरी नहीं है, मतलब डेफिनेटली इससे फॉलो नहीं करता है, जो कि डिडक्टिव आर्गुमेंट में डेफिनेटली फॉलो करना चाहिए, इसलिए ये भी गलत है। इसलिए both A and 2 are invalid arguments, मतलब प्रेमिसेस से निकल के नहीं आता है। हर्मेनेटिक सर्कल क्या है, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, हो सकता है आप नहीं जानते हो, लेकिन एक बार जान लीजिए। ये मार्टिन हेडेगर ने जो है इसको डेवलप किया था, जो बहुत फेमस थिंकर है, आप जानते हैं हेडेगर को। तो उनका एक आइडिया था कि होल को समझने के लिए पार्ट को समझना जरूरी है, और पार्ट और यदि आप होल को यदि आप समझ जाते हैं तो उसके पार्ट को भी समझ सकते हैं, मतलब पार्ट को समझने से होल और होल को समझने से पार्ट। तो एक सर्कुलर जो होता है ना, और ये कैसे होता है, जैसे कि यदि मान लीजिए आप हेगल का क्लासिकल टेक्स्ट को समझना चाह रहे हैं तो उसका एक पर्टिकुलर जो उन्होंने पैराग्राफ लिखा है वो उसका पार्ट है, और उनका जो होल आइडिया है उस चैप्टर का वो उसका होल है। तो आप पहले उस पैराग्राफ को यदि समझते हैं तो आपको होल को समझने में आसानी होगी, और यदि होल जब तक आप कॉन्टेक्स्ट में नहीं समझ पाते तो उस पार्ट को भी नहीं समझ पाएंगे। तो ये जो सर्कुलेट करता है whole to part, part to whole in hermeneutics. Hermeneutic क्या होती है? एंशिएंट जो क्लासिकल टेक्स्ट होता है उसको कैसे आप इंटरप्रेट करते हैं, मनुस्मृति को कैसे इंटरप्रेट करते हैं, आप प्लेटो के जो रिपब्लिक है उसको कैसे इंटरप्रेट करते हैं, इवन हेगल का जो फिलोसफी ऑफ राइट है उसको कैसे इंटरप्रेट करते हैं, इसको हर्मेनेटिक या टेक्सचुअल इंटरप्रिटेशन कहते हैं। So relationship between the parts and the whole of a text. यहाँ पे एक वर्ड मैं आपको बता रहा हूँ, सिनेकाडिकी। अब इसका स्पेलिंग देख लीजिएगा। सिनेकाडिकी एक फिलोसफी में ये होता है नॉलेज के इसमें, जहाँ पे कि आप एक पार्ट को जो है होल समझ लेते हैं। सिनेकाडिकी का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है कि आप किसी हाथी को एक ऐसे उसके सूंड को किसी अंधे ने छुआ और कहा कि हाथी जो है वो उसकी जो है वो पाइप जैसा उसका शेप है, तो it's like that. तो इसको इस फैलेसी को सिनेकाडिकी कहते हैं। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, of the three basic functions of language, ये आपको सिखा रहा है कि लैंग्वेज के तीन फंक्शन है। एक्सप्रेसिव, कुछ वो व्यू को एक्सप्रेस करता है कि ये अच्छा है बुरा है this. Directive, आपको कुछ डायरेक्शन देता है और इंफॉर्मेशन देता है, लैंग्वेज का ही काम है। इस तीन स्टेटमेंट में से कौन क्या है, तो यहाँ देखिए, if your parents और someone else can claim you as a dependent in their return form, then check the box on line 33 page 6। ये बिल्कुल डायरेक्शन है, तो 1 जो है डायरेक्शन होगा, तो डायरेक्शन 2 में है यहाँ यहाँ, जिसका मतलब ये दोनों गायब हो गया।
50-50 गेम आपने खेल लिया। Lawyers are sort of people whose profession it is to disguise matter. ये एक्सप्रेसिव है क्योंकि ये कुछ ओपिनियन एक्सप्रेस कर रहा है, तो ये डायरेक्टिव बाद एक्सप्रेसिव, तो इसे यहीं पे आपका हल हो गया। इसका मतलब थर्ड जो है बिल्कुल इन्फॉर्मेशन है, आप इसको पढ़ भी सकते हैं। Beautiful question again. One of the following is not associated with positivism. यहाँ आप कंफ्यूज इसमें इन दोनों में करेंगे, मॉरिज स्क्लिक एंड इसेया बर्लिन में कर सकते हैं, क्योंकि Saint Simon and Auguste Comte ये तो फादर ऑफ पॉजिटिविज्म कहलाते हैं। सेंट सिमन भी जो है पॉजिटिविज्म के एक तरह से गुरु रहे हैं अगस्त कॉम्टे के। इन्होंने जो है साइंटिफिक सोशलिज्म की शुरुआत की और ये सॉरी सोशलिज्म नहीं सोशियोलॉजी, और सेंट सिमन जो है एक तरीके के फोर फादर कहे जा सकते हैं सोशियोलॉजी के, तो इसीलिए सोशियोलॉजी जो सब्जेक्ट जो आज हम लोग जानते हैं उसके ये सब पितामह हैं, ये उसके पिता हैं अगस्त कॉम्टे। तो इसिया बर्लिन जो है बिल्कुल नाता नहीं है पॉजिटिविज्म से, ये एक लिबरल थिंकर थे जो वैल्यू प्लुरलिज्म को जो है तवज्जो देते हैं, जिन्होंने निगेटिव एंड पॉजिटिव लिबर्टी का अंतर कहा था। आप एक लिबरल थिंकर के तौर पर इनको जान सकते हैं। मॉरिज स्किल्स जो है वो पॉजिटिविज्म से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं क्योंकि वो लीडर थे Vienna circle of logical positivism के, जो फ्लरिश किया था वियना ऑस्ट्रिया में 1930 में। इससे जो है वो हर्बर्ट साइमन भी जुड़े हुए थे और कई और थिंकर भी। तो ये पॉजिटिविज्म जुड़े हैं। कॉम्टे तो पॉजिटिविज्म के फादर ही कहे जाते हैं और सेंट साइमन, ये इसका सही आंसर होगा। इसे बर्लिन जो जुड़े हुए नहीं है। पॉजिटिविज्म मतलब क्या होता है? इंपेरिसिज्म मतलब कि जो चीजें आप अपने सेंस एक्सपीरियंस से देख सकते हैं बस उसी के थ्रू नॉलेज को गैदर करने की जो प्रक्रिया है वो पॉजिटिविज्म है। आप अपने जो छू सकते हैं, देख सकते हैं, सूंघ सकते हैं, मतलब अपने सेंस एक्सपीरियंस से उसको आप फैक्ट्स ऑब्जर्वेशन लीजिए उस बेसिस पे, मतलब एक तरह का इंडक्टिव अप्रोच भी आप कह सकते हैं, इंपेरिकल अप्रोच भी कह सकते हैं, साइंटिफिक अप्रोच भी कह सकते हैं। GWF Hegel's philosophical method involved developing ideas rather than mere concept. अब यहाँ आइडिया और कॉन्सेप्ट में क्या फर्क है ये आपको जानना चाह रहा है। ये क्वेश्चन डिफिकल्ट है, मैं केवल इसका आंसर टिक कर रहा हूँ, मैं ज़्यादा इस पर डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि ये आपको काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट करेगा और ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है लेकिन आर्बिट क्वेश्चन नहीं है। He wanted to capture the concept and its actualization. यहाँ पे आप एक बात याद रखिएगा कि उन्होंने कहा था कि rational is actual and actual is rational. इसका मतलब क्या होता है, यहाँ एक्चुअलाइजेशन वर्ड इसलिए कह रहा हूँ because उनका कहना था कि जो भी चीज़ जिस रूप में मैनिफेस्ट हो रही है वो इसलिए हो रही है कि वही होना रैशनल है, मतलब वो वही सबसे होना लॉजिकल है, वही जस्टिफाइड है, इसीलिए वो हो रही है। मतलब ये है कि जो चीज मैनिफेस्ट होती है जिस रूप में, वो अपने आप कोई संयोग से नहीं होती, इसलिए होती है कि वही होना जो है वो रैशनल है, मतलब लॉजिकल है, जस्टिफाइड है, सही है। तो ये चीज जो है तो ये इससे जुड़ा हुआ है, लेकिन मैं इसको पूरी एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, आपके लिए छोड़ दे रहा हूँ। It's a difficult question.
A proposition is knowable a priori, ये क्वेश्चन आसान है यदि आप ए प्रायरी और ए पोस्टेरियरी का मतलब जानते हैं तो। अगेन ये केवल लैंग्वेज का है। ए प्रायोरी का मतलब ये होता है कि बिफोर हैंड आपको कुछ पता है, आपको इन्वेस्टिगेशन से पहले ही, जिसको आपने लाइफ वर्ल्ड आपने देखा था, मतलब जो आप बिना कोई पढ़े लिखे भी आपको एक इंट्यूशन से, अपने सेंस ऑफ रीजन से, एक्सपीरियंस लर्निंग से आपको जो पता होती है उसको ए प्रायरी कहते हैं। कोई चीज़ जब आप पढ़ लेते हैं, कोई चीज़ जान लेते हैं, ऑब्जर्वेशन ले लेते हैं, उसके बेसिस पे जब आप कोई चीज़ बनाते हैं तो वो ए पोस्टेरियरी कहलाता है। So it can be known without experience of the real world. तो ये ए प्रायरी है। और यहाँ ध्यान दीजिए कि ए प्रायरी जो है वो रैशनलिज्म से जुड़ा हुआ है, जो एब्स्ट्रैक्ट लॉजिक रैशनल रीजन से आप जान लेते हैं। और जो ए पोस्टेरी है ये पॉजिटिविज्म से जुड़ा हुआ है, जो आप अपने सेंस एक्सपीरियंस से ही जानने के बाद जान पाते हैं। तो रैशनलिज्म वर्सेस एम्पिरिसिज्म में तो ये रैशनलिज्म हो गया और ये जो है एम्पिरिसिज्म हो गया। ये नॉर्मेटिविज्म कह सकते हैं, ये एम्पिरिसिज्म कह सकते हैं। हिस्टोरिसिज्म, जिसको कि कार्ल पॉपर ने एक कारण बता दिया था POLITICAL THEORY के डिक्लाइन का, उसका मायने क्या होता है कि हिस्टोरिकल लॉ से ही सब कुछ गवर्न होता है। हिस्ट्री एक लॉ के अनुसार चलती है, ये हिस्टोरिसिज्म है। ऐसा होता नहीं है, मतलब आप संयोग को बिल्कुल लॉ मान लेते हो कि ऐसा हुआ, वैसा हुआ, ऐसा हुआ, इसलिए ऐसा होगा, जैसे कि मार्क्स ने जो किया है हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म में। तो the belief that history is governed by law, not कि mode of history is governed by mode of production, the scientific study of history नहीं है ये, the systematic, ये बेसिकली ये है belief that historical processes are governed by law, जिसपे कि Karl Popper and many other thinker इस पे क्वेश्चन उठाते हैं। हॉब्स के मेथड में लॉ ऑफ नेचर क्या है, ये भी डिफिकल्ट क्वेश्चन हो सकता है। लॉ ऑफ नेचर आपको पता है, उन्होंने कहा था, इवन लॉक ने भी इस पे काम किया था, ज़्यादा काम किया था। लॉ के नेचर से ही वो नेचुरल राइट्स निकालते हैं। लॉ ऑफ नेचर क्या था लॉक के अनुसार कि जो हमको गॉड गिवन या nature given sense of reason है, उससे जो हम समझ पाते हैं कि ये करना सही है, क्या करना गलत है, वो लॉ ऑफ नेचर। वही बात हॉब्स भी कहते हैं कि it is self evident truth deducted from logic. लेकिन एक मिनट, एक मिनट, ये लॉजिक इसमें नहीं आएगा क्योंकि लॉजिक से नहीं, dictates of reason to which we may agree. So ये बेसिकली जो है सेंस ऑफ रीजन जो हमको गॉड गिवन है, इसके लिए कोई आपको कोई पॉजिटिविज्म नहीं चाहिए, सेंस एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। हर व्यक्ति जन्म से ही जानता है कि किसी को छुरा मार के नहीं मारना चाहिए, मतलब किसी को नहीं मारना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, किसी को धोखा नहीं देना चाहिए। हम यदि उसको मारेंगे तो हमें मारेगा, यदि हम झूठ बोलेंगे तो वो झूठ बोलेगा, यदि हम दूसरे के साथ बुरा करेंगे तो मेरे साथ बुरा होगा। This type of thing जो है, कोई निहत्था है, मेरे पास में हथियार है तो हमको उसको बख्श देना चाहिए, जो कमजोर है उसको हमें नहीं सताना चाहिए। ये सब चीजें जो है लॉ ऑफ नेचर है, तो उसको हम अपने सेंस ऑफ रीजन से जो है हम उसको एग्री करते हैं कि ये सही लगता है। कोई इसके लिए हमें कोई लर्निंग की ऐसा जरूरत नहीं पड़ती है। ऑफकोर्स ये थोड़ा आपको डिफिकल्ट लगेगा कि सी ही क्यों या डी क्यों नहीं, या prescriptive statement derive from fact ये तो नहीं है, statement based on observation of nature ये आपको कंफ्यूज कर सकता है, लेकिन ये इसका सही आंसर इन्होंने ये दिया और मुझे भी लगता है ये ठीक है।
ये स्टेटमेंट देखिए, ये रिफ्लेक्सिविज्म के बारे में बताया है और ये बहुत ब्यूटीफुल है। Drinking a cup of tea, sitting on a mat next to each other, in moments of remembering pain and sadness, holding hands and comforting each other, all played roles in creating a narrative I wanted to bring back to my analysis. तो ये एक तरह का मतलब सेल्फ रिफ्लेक्सिविटी है। ये आपको क्रिटिकल थिंकिंग में नजर आता है, जो मॉडर्न पोस्ट मॉडर्निज्म में भी नजर आता है। सेल्फ रिफ्लेक्सिविटी क्या है कि आप खुद ही जो है अपना इंट्रोस्पेक्शन करते हैं, अपने अंदर डूब जाते हैं और अपने को अलग से देखते हैं। आप एक थर्ड पार्टी बन जाते हैं, फिर अपने सिचुएशन, उस क्यों आपका थॉट ऐसा आ रहा है उस पर विचार करते हैं कि मैं ऐसा क्यों सोच रहा हूं जैसा मैं सोच रहा हूं। तो ये चीजें जो हैं इसको रिफ्लेक्सिविटी कहते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है हमारे थिंकिंग में, हमारे एपिस्टेमोलॉजी में, और उससे हमारी थॉट भी बहुत क्लियर होती है। Interpretivism and identities figure most prominently in the theoretical debate on. तो अगेन ये जो है क्रिटिकल इंटरनेशनल रिलेशन अप्रोच में आप इसमें सेल्फ रिफ्लेक्सिविटी को भी ले सकते हो। इंटरप्रेटिविज्म जो है एक तरह का जो है रिफ्लेक्सिविटी है, और आइडेंटिटी, ये सब जो है, या नॉर्म कह लीजिए, ये क्रिटिकल थिंकिंग है। जो बिलीफ है, जो सॉफ्ट चीज़ें, रोल ऑफ आइडियाज़ हैं, उन सब का क्या रोल है थ्योरी में, ये क्रिटिकल इंटरनेशनल रिलेशन अप्रोच है। डिस्कोर्स एनालिसिस, जिसको कि मिशेल फूको ने एक नई ऊंचाई पर पहुंचाया। डिस्कोर्स क्या होता है? जो लैंग्वेज, स्पीच, कम्युनिकेशन के थ्रू जो आप ट्रूथ को गढ़ते हैं। मैं कई एग्जाम्पल देता हूं, जैसे नॉर्थ इंडिया में किसी को आप बोलिएगा टुकड़े टुकड़े गैंग, तो 2014 के पहले इस वर्ड का कोई मतलब कोई नहीं जानता था। आज जो है आपको इसका मतलब कोई गैंग नहीं है। टुकड़े टुकड़े गैंग मतलब वो है जो थोड़े मुस्लिम परस्त होते हैं, जो इंडिया को एक नहीं देखना चाहते हैं, ऐसे जो युवा वर्ग हैं जो लेफ्ट ओरिएंटेड हैं, थोड़ा लिबरल माइंड के हैं, लेफ्ट लिबरल, उनको जो है टुकड़े टुकड़े गैंग कहा जाता है, जो कि राष्ट्रीय एकता इन सब पे जो है बहुत डाइल्यूटेड विचार रखते हैं। तो ये कैसे क्रिएट किया गया? नैरेटिव जो है मीडिया के थ्रू, पेपर के थ्रू, नैरेटिव के थ्रू जो है गढ़ा जाता है। ऐसे कई जो है वर्ड को हम गढ़ते हैं, इवन ह्यूमन राइट गढ़ा गया है, डेवलपमेंट गढ़ा गया है। ये सारी वर्ड जो है ना वो अपना मॉडर्निटी जो है एक डिस्कोर्स है, वो भी गढ़ा गया है। मॉडर्निटी जब पहली बार वर्ड शुरू हुआ था तो उस पर लोग लड़ते थे कि हमें मॉडर्न मत बोलो। डेमोक्रेसी एक डिस्कोर्स है जिसको एक तरीके से गढ़ा गया है। अदरवाइज डेमोक्रेसी को आपको पता है कि परवर्टेड फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट माना जाता था अरिस्टोटल प्लेटो के द्वारा। तो डिस्कोर्स एनालिसिस क्या है, आप यहाँ देखेंगे तो क्लोजली एग्जामिनिंग टेक्स्ट, जो आप टेक्स्ट पढ़ते हैं, कोई भी पैम्पलेट पढ़ रहे हैं, मीडिया का पढ़ रहे हैं, to identify predominant themes और पैटर्न। क्या एक पर्टिकुलर थीम है जिसको कि वो प्रमोट कर रहा है। Looking for silences in arguments and statement और what is not clearly stated. कुछ चीज़ों को छिपाया जाता है, कुछ को बढ़ाया जाता है। डिस्कोर्स ये है, उसके थ्रू मीनिंग को गढ़ा जाता है। जिस पक्ष को आपको नहीं ट्रूथ में लाना होता है उसको आप छिपा देते हो, उसको आप गायब कर देते हो। Looking a genealogical approach to look at how a political concept और idea has developed over time. यदि आप जेनियोलॉजिकल एनालिसिस क्या है, आप उसका जेनेटिक एनालिसिस करो कि डेवलपमेंट वर्ड पहली बार कब शुरू हुआ इंग्लिश में बोलना, पहली बार जब बोला गया लिखा गया तो उसका क्या मायने था, उसके मायने कैसे चेंज किए हिस्ट्री में, आज उसके क्या मायने है, इसको जेनियोलॉजिकल एनालिसिस कहते हैं। और ये सब डिस्कोर्स एनालिसिस का पार्ट है। यहाँ पे आप ये भी याद कर सकते हैं कि मिशेल फूको के अनुसार जो है वो डिस्कोर्स ही वो मेथड है जिसके थ्रू पावरफुल जो है वो नॉलेज को क्रिएट करते हैं या ट्रूथ का क्रिएशन करते हैं, और जो पावरलेस होते हैं उसको उस ट्रूथ को एक्सेप्ट करना होता है। तो और इसको बहुत लोगों ने इस डिस्कोर्स एनालिसिस को यूज़ किया, जैसे कि एडवर्ड सेड ने अपना जो ओरिएंटलिज्म लिखा था उसमें उन्होंने मिशेल फूको के डिस्कोर्स एनालिसिस को यूज़ किया। इसी को जो है फेमिनिस्ट थिंकर भी अपने थ्योरी में यूज़ करती हैं कि कैसे मेल डोमिनेटेड जो थिंकर हैं उन्होंने डिस्कोर्स के थ्रू ऐसा गढ़ा ट्रूथ को जिसमें कि वुमेन जो है और उनके कंसर्न वो इनविजिबल हो गए, वो सबऑर्डिनेट हो गए हायरार्किकल ऑर्डर में। वो 14 नंबर क्वेश्चन देखिए, while the old institutional approach focus simply on formal and structural aspects of institutions, the newer institutional approach consider. ये क्वेश्चन मेरे अनुसार से वेग है क्योंकि न्यू इंस्टीट्यूशनल पे मैंने इतनी क्लास लिए हैं, लेकिन इसका जो आंसर है वो कहता है कि actual behaviour of the institution, ये तो सही है। What result from procedure, I don't know क्यों इसको सही माना है। Rigorous analysis of institution, what does it mean, और why individual choices of institution route doesn't matter, ये इन तीनों को सही कहते हैं। ये डाउटफुल क्वेश्चन एक मुझे लगा जिसको देख लीजिएगा, इसका सही आंसर है 1 2 3। 15 नंबर देखिए, one of the following is a system of classification by which states, institutions, processes, political cultures etc are divided into groups with common set of attribute. और वंडरफुल किसका जवाब है टाइपोलॉजी। मतलब ये अगेन एक लैंग्वेज का है कि टाइपोलॉजी मतलब कैटेगराइजेशन इन सबको और उसको स्टडी करना। तो ग्रुपिज्म एक अच्छा वर्ड नहीं है, सिस्टमेटाइजेशन थोड़ा अलग टाइप का है, टाइपोलॉजी एंड ग्रुपिज्म आप कंफ्यूज कर सकते हैं, typology is better word. ये मुझे समझ में नहीं आया कि डिस्कोर्स एनालिसिस फिर से क्यों दे दिया, ये इतने अच्छे पेपर में क्वेश्चन कैसे रिपीटेड है, I don't know, फिर उनको रिपीट कर दिया इस क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन देखिए कितना ब्यूटीफुल है, criminality is likely to be lower in constituencies constitutionally reserve for protected minority. जैसे मान लीजिए कोई मुस्लिम के लिए रिजर्व्ड है या कोई माइनॉरिटी के रिजर्व है तो वहां पे जो है क्रिमिनलिटी कम होगी। And in indirectly elected body, जहां पे कि सीधा इलेक्शन नहीं होता वहां भी क्रिमिनल कम होंगे। Where caste divisions are less salient, मतलब बहुत साइलेंट मतलब इंपॉर्टेंट, क्योंकि वहां इलेक्शन ही नहीं हो रहा है डायरेक्ट, तो कास्ट उस पहले प्ले में नहीं आता है तो क्रिमिनलिटी भी कम होगी। तो यहाँ पे यदि ऐसा है, इसको मत जाइए कि ऐसा है कि नहीं है, लेकिन इसमें डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है, तो यहाँ पे ना आपको बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कोई इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल का आपको कॉन्सेप्ट दे रहा है। डिपेंडेंट वेरिएबल वो वो है जिसको आप स्टडी करते हैं और उसी पे अपने हाइपोथेसिस बनाते हैं। यहाँ पे हाइपोथेसिस किस की है और स्टडी किसकी, क्रिमिनलिटी की स्टडी है, और वो किन चीज़ों से अफेक्टेड होता है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। जैसे कि कास्ट डिवीजन कितना है वो एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो सकता है, वो क्या कंस्टिट्यूएंसी जहां हम स्टडी कर रहे हैं वो रिजर्व्ड है कि जनरल है, ये एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो सकता है, क्योंकि ये असर डालता है डिपेंडेंट वेरिएबल। तो criminality is the dependent variable. ये क्वेश्चन मैंने आगे डील किया है, चलिए देखते हैं। अब ये दो क्वेश्चन मैथमेटिक्स पे है। ये सिंपली है कि 4 जो है साल में 5 स्टूडेंट का यहाँ मार्क्स दिया गया है, बस सिंपल है। और इसमें से जो है एवरेज जो है किसका सबसे अच्छा है, तो आप एवरेज सीधा निकाल सकते हैं, लेकिन आप इसको थोड़ा आंख से भी देख सकते हैं। वैसे तो एक है किसी बहुत आसान है, सबको जोड़ लीजिए और 5 से 5 में डिवाइड कर दीजिए, लेकिन आप देख सकते हैं कि ये तो बहुत छोटा है तो इसका एवरेज तो कम होगा, आप ऐसे इसको हटा सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो इन तीन में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, तो आप इसको भी थोड़ा आप निकाल सकते हैं कि इसमें से कौन ज़्यादा होगा। इसका आंसर मुझे लगता है कि शायद उन्होंने which batch score better on average, मुझे लग रहा है, चेक कर लीजिएगा, मैं भूल गया हूँ क्या है, वेरी इजी, निकाल लीजिएगा इसको, तो आप ऐसे ही हटा सकते हैं। ये देखिए which batch has more consistent score, ये देखिए आंख से कैसे आप देख सकते हैं। कंसिस्टेंट मतलब ये होता है जिसमें कि बहुत वेरिएबिलिटी बहुत ज़्यादा नहीं है, तो आप रेंज निकाल लीजिए। जैसे इसका रेंज निकालेंगे तो मैक्सिमम 18 और मिनिमम 9 है, तो इसका 9 रेंज है। इसका है मैक्सिमम है 9 और मिनिमम है 3, तो इसका 6 है। इसका देखेंगे तो 15 और 5 तो 10 है। इसका देखेंगे तो 15 एंड 2 13 है। तो मिनिमम जो रेंज इसका है, मतलब ये कंसिस्टेंट है, ऑफकोर्स लो स्कोर है लेकिन ये ज़्यादा इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो इसका सही आंसर जो है 2012 हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ये एक डिडक्टिव आर्गुमेंट जैसा है। Data shows that over the past several hundred years there is an inverse relationship between piracy and global temperature. ये डेटा है ऐसा कि जो पिरेट होते हैं समुद्री डाकू डकैती, वो और ग्लोबल टेम्परेचर जो दुनिया का टेम्परेचर बढ़ रहा है उसमें एक रिलेशन है। जितना ज़्यादा पिरेट होते हैं, जितनी डकैती होती है समुद्र में, उतना ही टेम्परेचर, ग्लोबल टेम्परेचर घट जाता है, और जितना कम डकैती होती है उतना ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है। अब यदि ऐसा है, मान लीजिए डेटा है, तो स्टेटमेंट एक है कि the decline of piracy in high sea has caused global warming. तो यहाँ पे कह रहा है ना कि जितना ज़्यादा पिरेट होंगे उतना लोअर होगा टेम्परेचर, तो जितना कम होगा उतना हाई हो जाएगा। तो ये क्या ऐसा सही है कि decline of piracy in high sea has caused global warming? तो ये बिल्कुल बकवास है, सॉरी मेरे वर्ड पे मत जाइएगा, मतलब उसको इसी तरह से कह सकते हैं आप, क्योंकि ये जो है ये कोरिलेशन, मतलब ये सॉरी कॉन्सिडेंस को हम कॉजल बना रहे हैं। जैसे ये है ना कि आज जो है वो एक मेरे घर पे किसी मतलब कौवे ने जो है वो काव काव किया और आज बारिश हुई, तो इसका मतलब कि कौवा जब मेरे घर पे काव काव करता है तो बारिश होती है। ये दो इवेंट हुए हैं एक के बाद एक, इसका मतलब ये उसका कॉज हो गया ऐसा नहीं है। तो जस्ट ये कॉन्सिडेंस एक ऐसा है, इसका कोई कोरिलेशन नहीं हो सकता है, इसीलिए ये बिल्कुल गलत है। अब स्टेटमेंट बी देखिए, the rise and spread of industrialism has increase global warming and reduce the incentive for piracy. अब देखिए हाई सी में यदि ग्लोबल वार्मिंग होगी तो कुछ पिरेसी पर असर पड़ सकता है, ये हम लोगों को पता है, not by this fact. अब यहाँ देखिए प्रॉब्लम क्या है, यदि इस फैक्ट पे हम केवल जाएं, यदि हमको केवल यही पता है तो ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, लेकिन इन्होंने इस स्टेटमेंट को सही माना है, ये क्वेश्चनेबल है क्योंकि इसके लिए हमको अलग से जानना होगा कि इंडस्ट्रियलिज्म से फॉसिल फ्यूल जलता है और ग्लोबल वार्मिंग होती है, इसलिए ये तब स्टेटमेंट सही हुआ, इसलिए क्वेश्चन डाउटफुल है। इसका सही आंसर इन्होंने दिया है कि A is false but B is true. मेरे अनुसार से दोनों फॉल्स हो सकता है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे एक एवरेज का क्वेश्चन है, वो ये कहता है कि ये 7 दिन में जो है कंप्लेंट कितना बुक हुआ, यहाँ पे दिया गया किस टेलीफोन कंपनी में, इसका एवरेज जो है वो 39 है। यहाँ पे सबको जोड़ा और 10 से डिवाइड कर दिया, लेकिन ये कह रहा है कि आउटलायर को यदि आप निकाल दीजिए। अब यहाँ आउटलायर का आपको मतलब ही जाना होगा, इसका मतलब है जो सबसे अजीब सा डेटा है जो कोई मैच नहीं करता। देखिए 183 एकदम आउटलायर डेटा, उस दिन कुछ ऐसा हुआ होगा, कोई केबल फॉल्ट या कुछ ऐसा हो गया होगा कि टेलीफोन कंपनी के पास अचानक से बाढ़ आ गई होगी, ये नॉर्मल नहीं है। उसको इस तरह के डेटा को आउटलायर डेटा कहते हैं जो कि उस पैटर्न को मैच नहीं करता है। यदि इसको निकाल दे, इसका मतलब कितना है, 9 ऑब्जर्वेशन बच गए। चूंकि एवरेज 39 है और 10 ऑब्जर्वेशन है तो टोटल 390 हुआ। 390 में यदि हम आउटलायर को निकाल दे 207 बचा और ऑब्जर्वेशन 9 है, 9 से डिवाइड करेंगे 23 होगी। तो इस टाइप से इसको आपको हल करना है। I hope कि जो मैथमेटिक्स जानते हैं वो समझ रहे होंगे मैं क्या कर रहा हूँ। जो जिनको थोड़ा कठिनाई हो एवरेज को निकालना और कैसे एक ऑब्जर्वेशन को हटा के निकालते हैं वो सीख लें। Find the most appropriate conclusions after reading the following statement. अगर अगेन जो है ये सॉरी ये उस तरह का डिडक्टिव आर्गुमेंट नहीं है, अलग दो स्टेटमेंट है। Ordinal data group information into categories that do not have implicit ranking, ऐसा नहीं है। ऑर्डिनल मतलब क्या होता है, रैंकिंग। ये कोई ग्रुप कैटेगरी नहीं होता, वो नॉमिनल डेटा कहते हैं उसको जो कैटेगराइजेशन करते हैं। जैसे कि फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, इसको जो है ऑर्डिनल डेटा कहते हैं। इसमें ना कोई आप इसको मैथमेटिकल ऑपरेशन आप नहीं कर पाओगे क्योंकि आपको ये पता नहीं कि फर्स्ट और सेकंड के बीच का गैप कितना है, जो सेकंड और थर्ड के बीच के गैप से ज़्यादा है कम है, ऐसा नहीं कर सकते। बस आप ऑर्डर कर सकते हैं।
तो ये रॉन्ग है इंफॉर्मेशन। नॉमिनल डेटा जो है ग्रुप करती है into categories with an implicit order, इसमें कोई ऑर्डर नहीं होता है। मान लीजिए आपने मैरिड लोगों का ग्रुप बनाया, अनमैरिड का बनाया, डाइवोर्स का बनाया, इसमें कोई ऑर्डर नहीं हो सकता है कि उसमें कौन पहले है कौन बाद, इसका कोई मतलब नहीं, केवल ग्रुप बनता है, इसलिए ये भी गलत है। सो बोथ are false. ये परहैप्स जो है लास्ट क्वेश्चन होना चाहिए लॉजिकल ये रिसर्च एप्टीट्यूड का, और ये बहुत आसान है। सबसे पहले देखिए कि चेरी पिकिंग लीजिए। चेरी पिकिंग क्या होता है कि एकदम जो यहाँ पे लिखा गया है वही इसका मतलब है। So it is what it is saying, selecting evidence that fit your claim while ignoring evidence that contradicts. हर समय आप देखेंगे कि जो नेता लोग बैठते हैं, प्रवक्ता पार्टी के जब देते हैं, वो चेरी पिकिंग करेंगे। वो कुछ कोई चीज होगी, जैसे अभी मान लीजिए कोई बीजेपी के नेता बैठेंगे तो मणिपुर को नहीं, वो मोदी जी की जो अमेरिका में हाँ हो रही है जय जयकार, उसको वो हाईलाइट करेंगे। तो ये चेरी पिकिंग है। जो कांग्रेस के होंगे वो अपने राज्य में जो राजस्थान में हो रहा है वहां पे नहीं देख करके वो मान लीजिए जो बीजेपी के स्टेट में जो हो रही है प्रॉब्लम मणिपुर में उसको देखेंगे। तो ये चेरी पिकिंग है, बिल्कुल आसान है। तो 4 का ए से ही आप जो है 50-50 गेम खेल लेते हैं। फिर उसके बाद आप आइए सैम्पलिंग बायस, तो यहाँ पे एक ही आपको मिलेगा, drawing conclusion from a data set that is not representative of the population you are trying to understand। मतलब वो रिप्रेजेंटेटिव पॉपुलेशन है ही नहीं। आपने मतलब कि जैसे मैंने आपको एग्जांपल भी दिया था कि आप एडिडास के शोरूम से जो लोग बाहर निकल रहे हैं उसको अपना दिल्ली का सैंपल मान लो कनॉट प्लेस पे और पूछो कि आपको एडिडास का जूता पसंद है कि नहीं, सैम्पलिंग बायस है ये। तो 2 का डी और 2 का डी एक ही में आया और इससे हल हो जाती है। आप दोनों false causality and gamblers fallacy पढ़ लीजिएगा, बिना पढ़े हुए आगे मत बढ़िएगा। दोनों ही बहुत ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है और ये सब आपको फैलेसी जानना चाहिए। अब आइए हम लोग पार्ट बी डोमेन में चलते हैं, जो कि अगेन जो है बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन का जो है असेंबलेज है। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि जिन क्वेश्चन को आप नहीं जानते हैं उतना आपको नहीं जानना भी चाहिए। मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि जो अच्छे क्वेश्चन का सेट होता है उसमें करीब 10 to 20% question difficult होने चाहिए, जो आपको नहीं आना चाहिए, क्योंकि वो फिल्टरिंग होती है और वो ठीक है। 80% यदि आप जानते हैं तो आप कंपीट भी करेंगे और आपको कोई अफसोस भी नहीं होगा। ये क्वेश्चन उसी टाइप का है। हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म को कौन नहीं जानता, कार्ल मार्क्स की मेथड है जिसमें कि मोड ऑफ प्रोडक्शन से वो हिस्ट्री को देखते हैं, या हिस्ट्री जो है कैसे मोड ऑफ प्रोडक्शन का चेंज है और उसी से क्लास स्ट्रक्चर, क्लास स्ट्रगल के डायनेमिक्स जो है बदलते हैं। सो यदि आप पढ़ेंगे इसमें तो ये तो नहीं है material object found in history, economic development of society as the ultimate cause of historical need, ये सब कुछ नहीं। Combination of materialism and dialectic as a historical force, यही है।
मतलब हिस्टोरिकल डायलेक्टिक मटेरियलिज्म भी इसको कह सकते हैं। डायलेक्टिज्म कैसे जो है वो डायलेक्टिक मेथोडोलॉजी से जो है या डायलेक्टिक के मेथड से मोड ऑफ प्रोडक्शन जो है and relation of production change करती है और उससे ही जो है डेवलपमेंट सिविलाइजेशन जो है आगे बढ़ता है और क्लास का जो पावर स्ट्रगल है वो भी अलग अलग रूप लेता है। Aristotle departs from Plato's thought because of his, तो यदि आप देखिए, अब ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है क्योंकि एरिस्टोटल बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, उसके उनके कंपैरिजन में वो ज़्यादा इंपेरिकल थे, वो ऑब्जर्वेशन पे ज़्यादा ध्यान देते थे और वो अदर वर्ल्डली को उतना ज़्यादा जो है प्रमोट नहीं करते जितना कि प्लेटो करते हैं। जो थ्योरी ऑफ फॉर्म जो है उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं। Emphasis that true knowledge has a formal and a priori character, जहाँ ए प्रायरी आया इसका मतलब ट्रांस वर्ल्डली हो जाता है तो इसको अपोज करेंगे, वो नहीं मानेंगे Aristotle. Stress on observe detail of thought, language and psychology. देखिए ऑब्जर्व डिटेल, यहाँ पे एम्पिरिसिज्म या पोस्ट प्रायरी जैसे आ जाती है तो उसको वो ज़्यादा वैल्यू देते हैं। ट्रांसडेंटल को अगेन वो प्लेटो से अलग हो जाते हैं। ट्रांसडेंटल मतलब अदर वर्ल्डली, जो उनका थ्योरी ऑफ फॉर्म था। अदर वर्ल्डनेस तो बिल्कुल, तो ये अदर वर्ल्डनेस पे ही ये पूरा क्वेश्चन है, उनको वो नकारते हैं क्योंकि उनका जो थ्योरी ऑफ काउजेशन है या जो वस्तुओं का उन्होंने दिया वो सब इसी दुनिया में, यहीं पे आइडिया है, यहीं पे वो आइडिया मैनिफेस्ट होता है। कोई दूसरी दुनिया इंटेलिजिबल वर्ल्ड जो प्लेटो कहते हैं उस टाइप का एरिस्टोटल एक्सेप्ट नहीं करते हैं। What does the word earth in the title Arthashastra denote? ये सब लड्डू क्वेश्चन। अर्थ मतलब धन, मतलब जमीन का टुकड़ा, economy, so it is economy. John Rawls क्या है? एक लिबरल है, ये सब लड्डू क्वेश्चन है, सोशलिस्ट नहीं है, वो इगैलिटेरियन लिबरल है, मतलब कि जो समतावादी है उस टाइप के लिबरल, जैसे कि डॉर्किन की तरह। निष्काम कर्म का जो आइडिया है या डॉक्ट्राइन है जो गीता में भी लिखा गया है और ये इवन बुद्धा के भी थॉट में आता है, उसका मतलब क्या होता है, जिसको बोलते हैं कर्मण्ये वाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। इसका मतलब ये होता है कि आपको जो है, देखिए बहुत तरीके से इसका ट्रांसलेट कर सकते हैं। मैं इसका ट्रांसलेशन ये करता हूँ कि आप प्रोसेस को एंजॉय करो, ना कि मंजिल को। जो कि जो MS Dhoni जो इतने ग्रेट क्रिकेटर बने, उनका भी ये थॉट है, इसलिए मैं उसको पसंद भी करता हूँ, क्योंकि जीवन जो है डियर स्टूडेंट, मैं हमेशा कहता हूँ कि ये एक लगातार एक जर्नी है। जिस दिन आप रुक जाते हैं उस दिन डेथ हो जाती है। इसमें कोई मंजिल नहीं होती है, बस पड़ाव होते हैं। कुछ पड़ाव आपको खुशी देते हैं, कुछ उतने खुशी नहीं देते हैं, लेकिन एक्चुअल लाइफ जो है वो रास्ता है, जर्नी है, प्रोसेस है। तो वही चीज यहाँ पे है कि आप जो है एक्शंस करो, वो प्रोसेस है, सीरीज ऑफ एक्शंस प्रोसेस है, उसको एंजॉय करो, उसका जो केयर मत करो कि उससे फ्रूट या रिवॉर्ड क्या मिलता है और क्या मिल जाएगा। यदि ऐसा रखोगे तो आपका लाइफ आपका ब्लेस होगा, क्योंकि लगातार एक्शन आपके कंट्रोल में है।
तो प्रोसेस इसका मतलब आपके कंट्रोल में है तो आपको खूब मजा आएगा, और फ्रूट या रिवार्ड आपके कंट्रोल में नहीं है तो यदि वो अच्छा हुआ तो एंजॉय कीजिए, नहीं अच्छा हुआ तो उतना दुख मत मनाइए, जिसको कि स्थित प्रज्ञ कहते हैं। मतलब अवार्ड यदि बहुत अच्छा है तो चीखने लगना, रिवार्ड या फ्रूट यदि बहुत तीखा है तो रोने लगना, ऐसा भी करना सही स्वभाव नहीं है। अब यहाँ पे आप थोड़ा बोल्ड हो सकते हैं क्योंकि रिंग ऑफ गैसेस जो है ये आप इस पे बम्प हो सकते हैं। ये प्लेटो के रिपब्लिक में ये एक्चुअली आता है, ये एक बुक 2 में उसका है जो कि एक तरह का मैथोलॉजिकल है जो इसको एक पावर दे देता है, जादू का कोई जो है इनविजिबल हो जाता है, मिस्टर इंडिया टाइप का। तो ये इन्होंने दिया। It is very awkward orbit question आप कह सकते हैं यदि आप इतना डीप में, और कौन जानता है, तो ये इनका हक है इस टाइप का क्वेश्चन पूछना। लेकिन यहाँ पे यदि आप देखें तो Aristotle critic Plato's theory of form बिल्कुल आसान है। तो 2 जो है यदि करेक्ट देखना है तो 2 जिसमें है वो वही होगा, चूंकि इन दोनों में 2 नहीं है तो आप 50-50 गेम ऐसे खेल लेते हैं। तो 1 या 3 में आपको कंफ्यूजन होगा। 3 है कि Marx defended Christianity in Holy Family, ये शायद आप जान सकते हैं कि उन्होंने डिफेंड नहीं किया था, तो 1 एंड 2 सही होगा, तो थोड़ा आसान है। यदि आप नहीं जानते तो आपके लिए 50-50 क्वेश्चन बन के रह जाएगा। In the Prince Machiavelli argued that all of human history is based on fortuna. Fortuna क्या था? मैलेवोलेंट लक, मतलब तबाही आपके लिए मतलब एक तरह का तूफान जो आपके लाइफ को तहस नहस कर सकता है, बैड लक कह लीजिए, bad omen. Half of actions is governed by fortuna, none of the human action govern fortuna, all of human action based on free will. देखिए बेसिकली वो ये कहते हैं कि उनसे लोगों ने कहा कि अरे भाई फॉर्चूना, वो कहते हैं कि फॉर्चूना आएगा ना तो आपको तबाह करेगा ही, बहुत डिफिकल्ट है उसको। हाँ काबू आप कर सकते हैं अपने वर्च्यू से, मतलब पौरुष से, लेकिन आपको परेशानी होगी। तो ये कह रहे हैं कि तो लोग कहता है कि फिर तो क्या, उनसे पूछा कि भाई तो फिर लोग तो फेट हो गया ना, मतलब बैड लक हो गया तो लोग करे तो क्या? तो उन्होंने बोला नहीं, 50% जो आपका जो है वो फेट आपके अपने हाथ में, मुट्ठी में होता है, 50% ही इस तरह के बैड लक के चंगुल में जाता है। तो half of the human access governed of fortune. Of course ये डिफिकल्ट है, लेकिन इतना भी डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन में एक आपने देखा डिफिकल्ट, एक अर्बिट। इकोसेंट्रिज्म, ये सब आसान क्वेश्चन है। इकोसेंट्रिज्म या डीप इकोलॉजी जो है वो क्या है? वो जस्ट उल्टा है एंथ्रोपोसेंट्रिक एटीट्यूड से। एंथ्रोपो मतलब ह्यूमन, सेंट्रिक मतलब ह्यूमन को सेंटर में रख के यदि आप नेचर को देखते हैं कि हम तो नेचर का एक्सप्लॉयटेशन करेंगे, नेचर को कंट्रोल करेंगे, तो ये एंथ्रोपोसेंट्रिक एटीट्यूड है इकोलॉजी के तरफ। तो ये नहीं होगा, तो 1 आप काट दीजिए तो 1 नहीं होगा। नेचर सेंटर्डनेस तो होगा, तो 2 तो जरूर होगा, उसी में होगी, ये भी खत्म हो गया, तो 2। अब 3 4 में देखिए नेचर ह्यूमन इगैलिटेरियनिज्म, चलिए मोर इंटरेक्शन अमंग पीपल, इसका कोई मीनिंग नहीं है कि इंटरेक्शन हो इकोलॉजी को क्या होगा, तो यही एक बच जाता है 2 एंड 3, तो आसान है ये।
ये भी आसान है ये मैच करना किस टाइप का रिवॉल्यूशन हुआ है, क्योंकि चाइना में आपको पता है कि माओ जेदांग के नेतृत्व में एक पीजेंट रिवॉल्यूशन हुआ था और रसिया में प्रोलेटेरियन, तो इसी दो से आपका काम बन जाता है। तो 1 का बी और 4 का सी, तो 1 का बी और 4 का सी यहाँ पे देखिए, तो ये, तो इससे आप ये भी जान सकते हैं कि फ्रांस में जो है बोर्जोइज रिवॉल्यूशन था जो 1789 का, और जर्मनी में जो है वो एरिस्टोक्रेटिक रिवॉल्यूशन, आप याद भी कर सकते हैं। बाल्कनाइजेशन मेरे स्टूडेंट जरूर जानते होंगे, मतलब कि एक स्टेट जो है बड़ा स्टेट जब ऐसे टूट के बिखर जाता है, इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है जो युगोस्लाविया जो 6 स्टेट में बिखर गया, और वो वहाँ पे बाल्कन माउंटेन सीरीज भी है जहाँ पे ये स्टेट्स हैं, इसी से ये वर्ड बना balkanization. So division of state into smaller state, fragment हो जाना, बिखर जाना। रैशनल चॉइस जो थ्योरी है जो पब्लिक पॉलिसी में यूज होती है, इकोनॉमिक्स में यूज होती है, डिसीजन मेकिंग में यूज होती है, हर्बर्ट साइमन ने किया, तो वो मेथोडोलॉजिकल इंडिविजुअलिज्म पे बेस्ड है। कई बार मैंने बताया, मतलब कि जब इंडिविजुअल को सेंटर में रख के सारे डिसीजन को देखा जाता है, उसी के नजरिए से देखा जाता है कि एक इंडिविजुअल अपना यूटिलिटी मैक्सिमाइजर के तौर पे या एक रैशनल एक्टर के तौर पे जो बिहेव करता है, उससे कैसे समाज में डिसीजन होते हैं, कलेक्टिव प्रॉब्लम आती है, और कैसे इंस्टीट्यूशनल एरिना में जो है एक इंडिविजुअल फंक्शन करता है या डिसीजन होती है, सबको रैशनल चॉइस मेथोडोलॉजिकल इंडिविजुअलिज्म के तौर पे चलता है। इसकी बुराई भी इसके चलते की जाती है। The immediate post Second World War reconstruction and development in UK drew on the ideas of, ये एक बहुत जनरल क्वेश्चन है कि इसको कैनेसियनिज्म भी कहते हैं, कैनेसिज्म। कैनेसिज्म जो है या जॉन मैनार्ड केनिस, ये एक बहुत फेमस जो है, ये 60s 70s में इनकी सर चढ़ के पूरे डेवलप वर्ल्ड में इनकी तूती बोलती थी। इनका जो थ्योरी था ना वो ये था कि कंजम्पशन लेड ग्रोथ या डिमांड लेड ग्रोथ। इनका कहना था कि यदि आपको बहुत फास्टर इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है तो सबसे अच्छा मेथड है कि गवर्नमेंट खुद खूब सारा खर्च करे, पुल बनाए, रोड बनाए, बिल्डिंग बनाए, रेलवे बनाए, पोर्ट बनाए, और लोगों को जो है खूब कम से कम टैक्स भी लगाए, जैसे कि क्या हो कि लोगों के पास पैसे हो वो भी बाजार में सामान खरीदें। तो इससे क्या होगा कि डिमांड बढ़ेगा, तो उसको मैच करने के लिए इकोनॉमी भी ग्रो करेगी, सप्लाई बढ़ेगा। तो ये और ये सूट भी करता था उस समय के वेलफेयर इकोनॉमिक्स को, इसको वेलफेयर इकोनॉमिक्स कहते थे कि जनता को खूब जो है फ्री राशन दो, फ्री घर दो, फ्री डैश दो, फ्री डैश दो, ये करो और खूब कंजम्पशन करो। तो अमेरिका इंग्लैंड दोनों ने इसको अपनाया, लेकिन 80 आते आते इसको लोगों ने एकदम बिल्कुल एक तरह से डिमांड लेड ग्रोथ को जब नियो लिबरल का एरा आया, थैचर एंड रेगन, तो उसको डस्टबिन में फेंक दिया गया और फिर सप्लाई साइड इकोनॉमी की बात होने लगी, जिसके कि प्रणेता फ्रेडरिक हयाक थे। उसमें कहा गया कि नो, कंजम्पशन एंड डिमांड को कम से कम करो, गवर्नमेंट कम से कम खर्च करे, वेलफेयर एक्सपेंसेस को कट करो और ज़्यादा ज़्यादा फोकस करो सप्लाई साइड को बढ़ाने में। मतलब कि आप इंटरेस्ट रेट को कम रखो, फिस्कल डेफिसिट कम रखो, तो इंडस्ट्री या बिजनेस को लोन कम इंटरेस्ट पे मिलेगा, तो वो बहुत ज़्यादा जो है प्रोडक्शन करेंगे। जब बहुत प्रोडक्शन करेंगे तो सामान चीप होगा, क्योंकि अधिक प्रोडक्शन होगा तो अधिक गुड्स एंड सर्विसेज जो है कम पैसे को फॉल मतलब कि पीछा करेंगे, तो उससे सामान सस्ता होगा, सस्ता होगा तो इकोनॉमी ग्रो करेगा। तो केनेसिनिज्म जो है वो that gave way to supply side economics of Friedrich Hayek. Consociationalism जो है एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता है जहां पे कि ऐसी पावर शेयरिंग होती है मेजोरिटी और माइनॉरिटी के बीच में कि माइनॉरिटी को वीटो पावर होता है। और ये ऐसे कंट्री में होती है जहां पे कि मेजोरिटी माइनॉरिटी इस टाइप का डिवाइडेड है कि मान लो 60% जो है वो एक है पॉपुलेशन, 40% एक है, तो आप कैसे ऐसे माइनॉरिटी को आप दबा करके आप पावर नहीं रख सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल बेल्जियम में डच एंड फ्रेंच स्पीकिंग है, जैसे श्रीलंका में तमिल सिंहला है, साउथ अफ्रीका में जो है ब्लैक एंड वाइट है, ऐसा बहुत डिफिकल्ट होता है। तो वहाँ पे एक नया फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी आया, इसको कंसोसिएशनलिज्म कहते हैं। इसमें पावर शेयरिंग होती है सीधा सीधा कि ठीक है भाई हम लोग इस कंट्री को ऐसे चलाएंगे, 3 साल के लिए तुम प्राइम मिनिस्टर तुम्हारा रहेगा, 2 साल के लिए हमारा रहेगा, या तुमको वीटो पावर रहेगा, लाइक that. तो ये हर जगह ऐसा हुआ है, वहाँ शांति बनी रही है। और इसके जो प्रणेता हैं इस पूरे कॉन्सेप्ट के, वो आरेंड लिफार्ट हैं। इसको जो कैसे पढ़ेंगे, लिजफार्ट, तो आप जैसे भी पढ़ लीजिए, इनको आप याद कर लीजिए कंसोसिएशनलिज्म के लिए। ये मैचिंग जो है बहुत आसान आपको होना चाहिए, क्योंकि सैमुअल फाइनर की जो बुक है the man on the horse back, जिसमें कि वो मिलिट्री और पॉलिटिकल का जो घालमेल है उसको बताते हैं। Man on the horse back क्या है, जो मिलिट्री, और वो कैसे जो है मिलिट्राइज होती है, कैसे पॉलिटी मिलिट्री कू कैसे होती है, और इवन डेमोक्रेसी में भी मिलिट्री और जो पावर होता है बल का, उसका क्या रोल है इन सब पे। रॉबर्ट पटनम जो है उन्होंने जो सोशल कैपिटल का अपना कॉन्सेप्ट दिया है वो बॉलिंग एलोन नाम के बुक में दिया है। इसी दोनों से आपको ये मैच हो जाएगा। तो आप और मिलाएंगे तो मिलीबैंड पोलंजा डिबेट को यदि आप याद करेंगे तो state in the capitalist society, and Ernest Gellner is known for his book, sorry, Nation and Nationalism since 1780, okay, इसके लिए वो जो है जाने जाते हैं। तो आप इसको मैच भी कर सकते हैं।
ये लंबा सा लाइन में पढ़ने नहीं जा रहा हूँ, ये पढ़ लीजिएगा, बहुत अच्छा बंगाल के पॉलिटिक्स के बारे में बोला है कि वहाँ पे पार्टी सोसाइटी जो है कॉन्सेप्ट डेवलप हो गया। पार्टी सोसाइटी मतलब कि लोग जो सोसाइटी में इसलिए नहीं बटे हुए हैं कि कोई जो है लिबरल है, कोई लेफ्ट है, या कोई राइट है, या कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई ऊंची जाति नीची जाति, आप किस पार्टी के समर्थक हैं इस पे समाज बढ़ जाता है कि आप जो है तृणमूल के समर्थक हैं कि आप लेफ्ट के हैं, आप कांग्रेस के, और आपस में मारपीट होती है, गांव-गांव बट जाता है कि ये गांव जो है तृणमूल का है और ये बंगाल की खास है, वहाँ पे क्लब के नाम पे भी लोग बढ़ जाते हैं कि ये मोहम्मडन स्पोर्टिंग का गांव है तो ये मोहन बगान का गांव है, लाइक that. तो ये जो फिनोमेना की पार्ट, और इसी के चलते वहाँ पे पंचायत इलेक्शन में इतनी हिंसा होती है क्योंकि वहाँ लोग अपने जीवन से इसको जोड़ लेते हैं। It's not a matter of polity, it's a matter of their life. तो पार्टी सोसाइटी का जो कॉन्सेप्ट है वो इन्होंने दिया था द्वैपायन भट्टाचार्य। ऑफ कोर्स ये भी मुझे भी नहीं पता था और मैंने पढ़ा तो मुझे बहुत मज़ा आया इसको पढ़ करके इनके थॉट को। और इन्होंने जो है एक बुक लिखा था of control and factions the changing party society in rural West Bengal. आप इसको पढ़ भी सकते हैं, इसके बारे में जान भी सकते हैं। और he coined the term party society, पढ़ लीजिएगा इसको और थोड़ा और आगे जाके नेट पे पढ़ लीजिएगा, बहुत जगह आपको काम देगा। तो ये सब डिफिकल्ट क्वेश्चन है लेकिन not at all arbitrary. ये जो मैच करना है ऑफ कोर्स वेरी डिफिकल्ट है और इस टाइप का लगातार ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो इन सब जो थिंकर के जो नए बुक हैं, कॉन्सेप्ट हैं, इन सबको देख लीजिएगा। इसका सही आंसर सी है, मैं आपके लिए इसको छोड़ जा रहा हूँ, लेकिन ये आपको हिंट करता है। ये बहुत आसान है, इसको भी मैं पढ़ नहीं रहा हूँ। ये अकाली दल के बारे में कहता है, जो किसान बिल जब आई थी तो उस समय में अकाली दल चूंकि पंजाब में किसानों के गुस्से को देखते हुए उन्होंने बीजेपी की सरकार को सेंटर में कहा कि इसको थोड़ा सेलेक्ट कमेटी को दे दो, अभी लागू मत करो तीन कृषि कानून, लेकिन नहीं मानी तो उन्होंने, उनकी जो मंत्री थी श्रीमती बादल, उन्होंने इस्तीफा दे दिया और वो लोग उस समय से बीजेपी से अलग हो गए, एनडीए से अलग हो गए। तो ये बात को यहाँ पे कह रहे हैं और पूछने के लिए कह रहे हैं कि कौन पार्टी ने ऐसा किया, तो आप बिल्कुल गेस कर सकते हैं पंजाब की शिरोमणि अकाली दल। कृषि कानून के बेसिस पे उन्होंने अपना नाता तोड़ लिया। बाद में बीजेपी लेड सेंट्रल गवर्नमेंट ने उस बिल को वापस भी ले लिया। ये भी जो इस टाइप की दूसरी बार वो पूछ रहे हैं, तो आपके पास आज रात में भी टाइम है, तो आप देखिए इस तरह की जो अभी हाल में जो 30-40 बुक 1-2 साल में लिखे गए हैं उसको थोड़ा देख लीजिएगा। पॉलिटिक्स पे कि बीजेपी पे, कांग्रेस पे कैसे उदय हो रहा है, किसका फॉल हो रहा है, पॉलिटिक्स कैसे चेंज कर रही है। तो इसका सही आंसर डी है, जस्ट मैं ये आपको कह रहा हूँ, आपके लिए छोड़ जा रहा हूँ।
ये क्वेश्चन जो है अच्छा क्वेश्चन है। ये जो बुक है the Asian drama, ये बहुत फेमस बुक है और कई एग्जाम में इसको पूछा जाता है, गुनार मेडरल का। और ये कहाँ के थे? स्वीडन के साथ मुझे लगता है इकोनॉमिस्ट थे, सोशल साइंटिस्ट, इन्होंने बुक लिखा था Asian drama and inquiry into the poverty of nations. उसमें इंडिया को उन्होंने सॉफ्ट नेशन करा दिया गया, सॉफ्ट स्टेट करा दिया था। तो सॉफ्ट स्टेट उन्होंने डिफाइन किया था कि जो ना थोड़ा सा जहाँ पे कि सोशल इनडिसिप्लिन है, जिसको कि आप प्रिज्मेटिक सोसाइटी भी कह सकते हैं, जहाँ पे कि सोसाइटी ऐसा है कि रूल रेगुलेशन कॉन्स्टिट्यूशन किताबों में है और अपने ही तरीके से जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन या एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लिए जाते हैं, जहाँ करप्शन निपोटिज्म बहुत हाई है और कानून तो बहुत हैं लेकिन उसका इन्फोर्समेंट बहुत ही पुअर है। तो ये सब इंडिया में कहीं ना कहीं तो दिखता है, अभी भी दिखता है। इस बेसिस पर उन्होंने कहा था, इस पर उनकी काफ़ी बुराई भी हुई थी। ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा अर्बिट जैसा मुझे लगता है, लेकिन इनका हक है अर्बिट इस तरह का देना। According to Rob Jenkins, Rob Jenkins को कितने लोग पढ़ते हैं? Which of these factors blunted resistance to economic reform in India in the late 1990s? इन्होंने बुक लिखा होगा जो 1990s के लेट में जो नरसिम्हा राव ने जो किया इकोनॉमिक रिफॉर्म, उसको उसमें क्यों जो है वो उसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा नहीं हो पाया, तो इसका एक कारण बताते हैं कि फेडरल पॉलिटिकल सिस्टम जो यहाँ का है उसके बेसिस पे, और इस पर आप पढ़ लीजिएगा क्यों। ये दो स्टेटमेंट है, ये बहुत आसान है जो कॉन्स्टिट्यूशन से है। ए है कि the governor may return a bill presented for assent with a message requesting the house to reconsider the bill. ये तो गवर्नर का राइट है, वो लौटा सकता है, जब प्रेसिडेंट भी लौटाता है एक बार, फिर उसके पास आएगा तो उसको करना होगा, इसलिए ये सही है। स्टेटमेंट बी कहता है the bill reserved by the governor for the assent of the president, ये आर्टिकल 200 में लिखा हुआ है, need to be return to the state legislature within a period of 20 days। ऐसा कुछ नहीं है, कोई इसमें पीरियड नहीं लिखा हुआ, प्रेसिडेंट उसको कई दिन तक रख सकता है, कभी तक रख सकता है, इसलिए ये गलत है। तो इसलिए A is true but B is false। ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है। सॉफ्ट पावर अभी तो इतना गूंज रहा है कि इंडिया का सॉफ्ट पावर योगा है, नेशनल योगा डे। तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए सॉफ्ट पावर को कैसे कहेंगे कि ideas spread of states value to other states impacting rules of behaviour, तो इसको आप इससे मिला सकते हैं। पावर एज कैपेबिलिटी यदि आप देखें तो मतलब आप में कैपेबिलिटी है, मतलब आपके पास रिसोर्सेज है, पावर ऑफ रिसोर्सेज, तो आप कह सकते हैं कि कितना बड़ा है, कितना लेवल ऑफ इनकम है, जीडीपी, आर्म फोर्स कितना है, ये कैपेबिलिटी देता है। जियोपॉलिटिकल पावर आपके लोकेशन से आता है, आपका लोकेशन स्ट्रैटेजिक है कि नहीं, स्ट्रैटेजिक ट्रेड रूट पे आप जैसे कि स्वेज कनाल है, बीइंग लैंड लॉक्ड है जैसे नेपाल, और एक्सेस टू सी है। पावर एज इन्फ्लुएंस है कि आप दूसरे स्टेट को कितना इन्फ्लुएंस करते हैं और आप कितने इन्फ्लुएंस होते हैं, तो आप मैच कर सकते हैं, तो एक ही दो से मैच हो जाएगा।
ये सब भी एकदम लड्डू क्वेश्चन है। ये कहता है which theorist emphasizes a structural analysis in international relation. We all know कि स्ट्रक्चरल नियो रियलिज्म या स्ट्रक्चरल रियलिज्म के जो प्रणेता हैं केनिथ वॉल्ज हैं। यहाँ रॉबर्ट कॉक्स को आप देख रहे हैं जो एक क्रिटिकल थिंकर हैं इंटरनेशनल रिलेशन में। इनकी इस बुक को कभी भूलिएगा मत, production power and world order. इसके अलावा माइकल डॉयल जिन्होंने कि डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी दिया है, यहाँ दिखते हैं अलेक्जेंडर वेंट जो कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, जिन्होंने anarchy what state made out of it like इस कॉन्सेप्ट दिया था। 59 देखिए, which theorist has coined the term development of under development. ये तो आप मेरे साथ बने हुए हैं तो आप एकदम एक जोर से चिल्ला के बोलेंगे आंदर गुंदर फ्रैंक। इसमें से सभी जो हैं डिपेंडेंसी थ्योरी के थिंकर हैं। समीर अमीन ने अनइक्वल एक्सचेंज का कॉन्सेप्ट दिया, यूरोसेंट्रिज्म जो है इन्होंने क्वाइन भी किया है। हेनरिक कार्डोसो और जो है वो ब्राजील के प्रेसिडेंट भी रहे थे, डिपेंडेंसी थ्योरी के एक बहुत बड़े थिंकर भी हैं। और इमानुएल वॉनस्टीन जिन्होंने वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी दिया, कोर एंड पेरीफेरी। 60 नंबर देखिए, non alignment refers to an approach by third world country in international politics that. ये आप चारों पढ़ेंगे तो आप यहीं पे अटकेंगे। Maintain political independence with active involvement in world politics, जो इंडिया करता भी है। ऐसा नहीं है कि आप पैसिव हैं, नॉन इन्वॉल्वमेंट नहीं है, नॉन एंगेजमेंट नहीं है, आइसोलेशनिज्म नहीं है। 61 देखिए, Dash is defined as political orientation and attitude held by individual in relation to political system. ये सब लड्डू क्वेश्चन है। पॉलिटिकल कल्चर, ये सब भी एकदम लड्डू क्वेश्चन है। Clash of civilization, Samuel Huntington, end of history, Francis Fukuyama, theory of international politics, Kenneth Waltz, banana beaches bases, Cynthia. इस एक दो से ही मैच हो जाएगा। Second great debate in international relation किसके किसके बीच हुआ, चारों को आप देख लीजिए। फर्स्ट जो है वो आइडियलिज्म एंड रियलिज्म जो इंटर वॉर पीरियड में था वो डिबेट था। सेकेंड डिबेट जो ये पूछ रहे हैं एक्चुअली ट्रेडिशनलिस्ट एंड बिहेवियरलिस्ट के बीच हुआ था। ट्रेडिशनलिस्ट को आप रियलिस्ट कह सकते हैं इस बेसिस पे क्योंकि बिहेवियरलिस्ट केवल यहाँ है। जो थर्ड डिबेट था वो नियो नियो डिबेट था, इंटर पैराडाइम डिबेट भी कहते हैं, neo liberalism versus neo realism. And fourth जो अभी भी चल रहा है वो रैशनलिज्म वर्सेस रिफ्लेक्सिविज्म है, जो अभी रिफ्लेक्सिविटी हम लोगों ने देखा, जो critical thinking and rational thinking के बीच। ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसके बारे में और आप जो है मैं कहूँगा कि पढ़ लीजिएगा, क्योंकि पब्लिक पॉलिसी के जो डीप थिंकर्स हैं जिन्होंने दिया है उस पर ये लगातार क्वेश्चन पूछ रहे हैं। इसका सही आंसर जो है ये ए है, और इन्होंने जो दिया है मैं इसको एक्सप्लेन कर सकता हूँ, लेकिन अब मैं थकता जा रहा हूँ तो मैं केवल आपको आंसर दे रहा हूँ। तो 1 का सी मतलब जो ड्रॉर हैं, इन्होंने ऑप्टिमल पॉलिसी मॉडल दिया था। बेसिकली ऑप्टिमल पॉलिसी मॉडल जो है वो नॉर्मेटिविज्म और रैशनलिज्म का एक मिक्सचर है, मतलब rationalist approach and normative approach दोनों का। लिंड ब्लॉम जो है, he is known for agents of impairment. इसका मतलब क्या होता है इम्पेयरमेंट? मतलब कोई चीज़ से आप, जैसे कोई यदि अंधा है तो वो इम्पेयर्ड हो जाता है, या पैर उसके नहीं है, आधे हैं, तो हम लोग जो है इसीलिए इंक्रीमेंटलिज्म अपनाते हैं, Charles Lindblom is known for incrementalism, क्योंकि हम इम्पेयर्ड हैं, हम उतने सशक्त नहीं है कि हम इतना कॉम्प्रिहेंसिव सोच सकें और एकदम सब कुछ को बदल दें, इसलिए हम पहले देखते हैं पहले कैसा हुआ, आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से लासवेल जो हैं, he is known for contextual configurative analysis। तो कॉन्टेक्चुअलिज्म जो है इनमें मतलब कॉन्टेक्चुअलिज्म यदि आप देखिए पब्लिक पॉलिसी में तो लासवेल को याद कीजिए। एंड मार्क वेविर ने जो है बुक भी लिखा था governance a very short introduction, तो गवर्नेंस के लिए तो थोड़ा सा है ये क्वेश्चन डिफिकल्ट, लेकिन जानना चाहिए। ये क्वेश्चन आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं, ये आसान क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि यहाँ पे new public management policy network game theory system approach है और इसके सामने उसके कुछ फीचर्स दिए गए हैं, इसमें से एक ही सही है। तो एनपीएम में कोई सिविल सोसाइटी का रोल या हिरार्की इस टाइप की कोई बात है नहीं, आपको पता ही है मार्केट से अलाइनमेंट है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, इसमें decentralisation, public private partnership, incentivization, ये सब है, डिविजनलाइजेशन, कस्टमर के तरह ट्रीट करना। पॉलिसी नेटवर्क थ्योरी में ये सब है, क्योंकि मैंने आपको इसके पहले वाले में बताया था कि एक पॉलिसी कम्युनिटी है, डिफरेंट स्टेक होल्डर हैं जो इंटरडिपेंडेंट हैं, इंटरकनेक्टेड हैं और वो सब असर डालते हैं पब्लिक पॉलिसी पे। तो इंटरडिपेंडेंस है, कोऑर्डिनेशन है, प्लुरलिज्म है, तो ये सही है। गेम थ्योरी में policy sub group, coalition, policy change, ये सब नहीं आती है। सिस्टम अप्रोच में प्रिजनर्स डिलेमा नहीं आता, ये गेम थ्योरी में आता है, तो ये सब गलत है। ये जो है इस तरह क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट होता है कि किसने कहा है। Administration is the type of cooperative human effort that has a high degree of rationality, किसने ऐसा कहा है? आप इसको इसलिए गेस कर सकते हैं कि ड्वाइट वाल्डो ने लिखा था एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट, तो उससे आप ये गेस कर सकते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में उन्होंने कहा होगा कि ये एक type of cooperative human effort है, लेकिन डिफिकल्ट है। सही आंसर ड्वाइट वाल्डो। 67 देखिए, which of the following innovations are associated with the public employment programme, जो MG NREGA है, इसका सही आंसर है ऑल ऑफ this. तो जस्ट पढ़ लीजिए, नरेगा के बारे में तो मैंने बहुत चीज़ पढ़ा है, थोड़ा आपको कंफ्यूजिंग लग सकता है, लेकिन चूंकि ऑल ऑफ the above है तो आपको हमेशा उसके तरफ ही जाना चाहिए। तो नरेगा के बारे में क्या सही है समझिए, सब सही है। The theory of veto player जो है, ये एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि वीटो प्लेयर का जो कॉन्सेप्ट दिया है किसने दिया है, तो जॉर्ज सेबेलिज ने दिया है, और ये पढ़ लीजिए ये कॉन्सेप्ट क्या है। वीटो प्लेयर वही है कि मतलब जो कि स्टॉप कर सकता है चेंज को होने से। तो किसी भी सिस्टम में यदि कोई स्टेटस को मेंटेन करने का किसी को पावर है कि बिना उसके सहमति के आप नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए कि नाटो में ये है कि कोई भी नया मेंबर आएगा तो हर मेंबर को वीटो पावर है, कोई एक वीटो कर देगा तो नया मेंबर नहीं आ पाएगा। इसलिए अभी स्वीडन को लेने में बहुत दिक्कत हुई थी क्योंकि टर्की नहीं मान रहा था। तो ये जो थ्योरी है वीटो प्लेयर का, इवन यूनाइटेड नेशन में वीटो प्लेयर थ्योरी चलती है।
69 देखिए, which of these statement is are true. ये भी डिफिकल्ट क्वेश्चन है क्योंकि ये स्टैटिस्टिकल डेटा आप क्या जानते हैं कि when it comes to women in legislature India is the bottom group of nation in the world. ये सही है, ये सही है कि हम लोग बहुत कम 8 या 9% केवल यहाँ पे लोकसभा में या राज्यसभा में वुमेन है। लोकसभा में the share of women in legislative assembly in India, जो स्टेट में जो असेंबली है वहाँ हायर है पार्लियामेंट से, ये बिल्कुल गलत है। तो आपको पता है कि स्टेट में तो और लोगों का हाल खराब है, तो इसलिए 2 गलत है। तो 2 जिसमें भी है उसको काट दीजिए, काट दीजिए, 2 नहीं होगा। तो 1 या 3 और ओनली 1। तो अब 3 को चलिए देखते हैं। India has higher representation women in public life as compare to many country in Africa and Latin America. It will be very difficult for you to know कि ऐसा है कि नहीं है। मैं भी कंफ्यूज हुआ, लेकिन ये कहते हैं कि ऐसा सही है, तो चलिए मान लेते हैं, लेकिन question mark. Find the most appropriate conclusion after reading the following statement. Statement 1 है, dynastic politics subverts democratic ideals and is a symptom of weak party organization. कौन बोलेगा नहीं है, तो जनरल स्टेटमेंट है true. Dynastic and family ties have acted as a channel of representation for women, backward caste and Muslim in India. ये स्टेटमेंट है कि आप 4 बार 5 बार पढ़े तो आपको लगेगा बिल्कुल सही है, क्योंकि जो भी वुमेन थोड़े बहुत आ भी पाते हैं ना, वो अपने फैमिली टाइज से ही आ पाते हैं। अभी वो नहीं हुआ है कि यदि आपके फैमिली में कोई MP MLA हुआ है आप देखेंगे तो ही वो थोड़ी बहुत उनको जगह मिल पाती है, तो वो उनका रास्ता भी जो है डायनेस्टिक पॉलिटिक्स से ही निकलता है। ऑफकोर्स ये अच्छी बात नहीं है, लेकिन ट्रू है, तो इसीलिए ये दोनों ही जो है ट्रू स्टेटमेंट है। डियर स्टूडेंट, I hope कि आपको ये पसंद आया होगा। मैं आज थका हुआ हूँ, लेकिन फिर भी मैंने जो है ये वीडियो मैं आप लोगों के लेकर के आया क्योंकि मुझे पता है कि कल एग्ज़ाम है, और मुझे बहुत खुशी हुई है इस दोनों पेपर को एनालाइज करके, क्योंकि this is the paper जो कहा जाता है गुड पेपर, जिसमें 10 to 20% difficult and अरबिट हैं, जो उसको आपको नहीं जानना चाहिए, क्योंकि तब तो सभी लोग जान जाएंगे तो फिर कंपटीशन क्या होगा। 80% क्वेश्चन बिल्कुल टैकल करने लायक हैं। यदि आप मेरे साथ बने हुए हैं, मेरे स्टूडेंट हैं, तो आप इसमें 80% मार्क्स लाएंगे, और यदि 80% मार्क्स लाते हैं तो आप बिल्कुल टॉपर्स में से रहेंगे, इवन 70% पे भी आप क्वालिफाई करेंगे, और यही होना भी चाहिए। आप मुझसे इस तरीके से जुड़ सकते हैं, और फिर से मैं आपको याद दिला रहा हूँ कि आप UGC net की गाइड और 1000 MCQ की गाइड आप यहाँ से ले सकते हैं, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिखेगा। Thanks, मिलेंगे बहुत जल्द, तब तक के लिए।